शरद जी, हम चाहे कितनी भी सावधानी के साथ खर्चा करें, सोच समझ के कि कहाँ खर्चा करना चाहिए, तब भी एक अंदर मन में ये गिल्ट रहता ही है कि हमने शायद ज्यादा खर्चा कर दिया या इतना नहीं करना चाहिए था। तो आज मैंने सोचा आपसे इसके बारे में पूछूँगी कि शायद मुझे ही नहीं और लोगों को भी ऐसा लगता हो कि खर्चा करने के बाद कि हमने ज्यादा खर्चा कर दिया। तो आप थोड़ा इसे डिकोड करिएगा आज कि अ, क्या होता है, ये ऐसी फीलिंग क्यों आती है अंदर?
बिल्कुल, और लगभग सभी लोगों में ये फीलिंग रहती है कि हमने ज्यादा खर्च कर दिया।
अच्छा।
मतलब आप अगर दस लोगों से बात करेंगे, दस के दस आपको ये बताएँगे। और जब ज्यादा खर्चा हो जाता है ना डॉक्टर स्वाति, तो चक्कर आने लगते हैं। Sehat Bhi Paisa Bhi, ये दो चीजें आपकी जिंदगी की महत्वपूर्ण यहाँ पर चर्चा होती है। मेरा नाम doctor C A Sharad Kohli, economics और फाइनेंस एक्सपर्ट।
मैं doctor Swati Maheshwari, internal medicine specialist, और आप देख रहे हैं Sehat Bhi Paisa Bhi. तो शरद जी, पहले आप ही डिकोड करिए आज कि ऐसी फीलिंग क्यों आती है हमारे अंदर कि हमने बहुत ज्यादा खर्चा कर दिया है।
बिल्कुल, और सौ में से सौ लोगों को आती है। आ, मतलब जब भी आप खर्च करना जाते हैं अंदर एक गिल्ट रहती है, अरे ज्यादा खर्चा हो रहा है, ज्यादा खर्चा हो रहा है। पर बहुत आसान है इस गिल्ट को ओवरकम करना। और उसका तरीका क्या है, क्योंकि हम लोग, आपने कभी देखा है जब सरकार खर्च करती है और वो जो फरवरी में और इस साल तो साल के बीच में दो दो बजट आए, तो बजट का मतलब क्या होता है? बजट का मतलब होता है कि आप पहले से प्लानिंग करें कि हमने साल में इतना खर्च करना है, और फिर जब खर्च एक्चुअली किया तो उसको उस बजट से कंपेयर भी करें कि हमने अगर सौ रुपए प्लान किया था तो हमने एक सौ दस कर दिया, या हमने नब्बे रुपए खर्च किया, और अगर नब्बे किया तो अभी दस की गुंजाइश है। आपने सुना होगा बजट में रिवाइज्ड एस्टिमेट्स आते हैं, बजटेड एस्टिमेट्स आते हैं। इसका मतलब ये होता है बस कुछ नहीं करना है, वो देश की बात है, ये हमारी बात है। बस हम असल में क्या होता है डॉक्टर स्वाति, अगर मैं सच से बताऊँ तो दुनिया को सबसे अच्छी सलाह देने वाले भी अपने लिए कभी प्लानिंग नहीं करते हैं।
<laughs>
तो हमने देखा, और आप तो मेडिकल प्रोफेशन से आती हैं, आपने कुछ डॉक्टर्स भी देखे होंगे जो कि लोगों को बहुत अच्छी अच्छी सलाह देते हैं, ठीक करते हैं, पर जब खुद पर करने पे आती है तो उनके पास या तो समय नहीं होता है, या वो घर की मुर्गी दाल बराबर जैसी होती है, इस तरीके से होता है।
सही।
यही हाल फाइनेंस में भी होता है कि हम लोग बजट नहीं बनाते। तो सबसे अच्छा तरीका है आपको खर्च को गिल्ट फीलिंग ना लाने का कि आप एक बजट बनाएँ, आप एक प्लानिंग करके चलें कि मैंने अगर इस महीने इस चीज पर इतना खर्च करना है। और इस चीज पर से मेरा मतलब है, आपकी पता है दो तीन तरीके की जरूरतें होती हैं, कुछ तो नेसेसिटीज होती हैं, घर का किराया है जो लोग किराए पे रहते हैं, या बच्चों के स्कूल की फीस है, बच्चों का और भी खर्च है, ट्यूशन है, खाने पीने की ग्रोसरीज का, किचन का जो बिल होता है, इनमें तो आप कम ज्यादा गुंजाइश कम होती है, खासकर बच्चों की अगर स्कूल फीस की बात करूँ। ग्रोसरीज में आप थोड़ा बहुत आपको पता है इधर उधर एडजस्ट कर सकते हैं, बट जनरली आपको पता है कि ये खर्च होगा ही होगा। फिर घूमना फिरना है, लग्जरीज हैं। तो हम क्या करते हैं कि हम एक दिन को एक बार में लेते हैं। जो दिन आ गया बस आज ये खर्च करना है तो ये खर्च कर दिया, आज चलो आज मार्केट गए, मॉल में गए तो ये खर्च कर दिया, आज फ्रेंड्स के साथ गए, कैफे में गए तो कोई नहीं, चार पांच हजार का बिल आ गया, दो तीन लोग बैठे हैं, कोई बात नहीं खर्च कर दो, क्या फर्क पड़ता है।
सही बात।
तो इसकी वजह से क्या होता है, वो गिल्ट मन में एक्यूमुलेट होती जाती है, वो बनती जाती है, जैसे कोलेस्ट्रॉल जमता है ना नर्व्स में, ऐसे ही वो गिल्ट बन, और वो गिल्ट बनते बनते आपको महीने के आखिर तक इतनी हो जाती है कि आप उसकी वजह से मैंने लोगों को Depression में भी जाते हुए देखा है, क्योंकि पैसा एक ऐसी चीज है, यही होगा अगर आप शो नहीं देखेंगे तो Depression में भी जा सकते हैं। तो पैसा ऐसी चीज है जो कि आपको अगर आपके बजट से बाहर चला जाए तो आपको सचमुच में दिक्कत में डाल सकता है।
शरद जी की फिर जब खर्चा करना ही है और उससे तो हम लोग बच नहीं सकते, तरह तरह के खर्चे जो हैं जो पहले से सोच रखे हैं वो भी और जो नहीं सोच रखे हैं वो भी आ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें क्या, कैसे ये जो है डिसाइड करना चाहिए कि हमें कितना खर्चा करना है?
देखिए, पहले तो एक बहुत कॉमन रूल होता है कि उतने पैर आप फैलाइए जितनी बड़ी चादर होनी चाहिए। मुझे लगता है थंब रूल तो यही है, और ज्यादातर लोग यही गलती करते हैं, अपनी आमदनी से ज्यादा खर्चों की प्लानिंग कर देते हैं।
बिल्कुल सही। <laughs>
तो सबसे पहली गलती तो यहाँ हो जाती है कि आप, और किसका मन नहीं करता महंगी महंगी चीजें लेने का, अपने बजट से बाहर जाके चीज, मान लीजिए आप एक, एक, एक गाड़ी अफोर्ड कर सकते हैं आठ दस लाख की, तो अगर को आपने कोई मर्सिडीज देखी या बीएमडब्ल्यू देखी या कोई और गाड़ी देखी, आपको लगता है कि हमें ये गाड़ी चाहिए, और वो साहब पचास लाख साठ लाख एक करोड़, आजकल तो करोड़ों में बात होती है, तो किसका मन नहीं करता है। पर मुझे लगता है कि ये बजटिंग सारी एक माइंडसेट है कि आप अगर अपने मन को कंट्रोल कर पा रहे हैं, आपका जो बजट है, तो पहली बात तो यह है कि आप अपने, मुझे क्षमा करिएगा ये शब्द इस्तेमाल करने की, अपनी औकात के हिसाब से काम करना चाहिए। मैं व्यूअर्स और फॉलोअर्स से भी क्षमा मांगूंगा, पर कभी-कभी कोई कोई शब्द कड़वा होता है पर सच्चाई बताता है। तो पहली बात तो, दूसरा यह है कि आप जो मैंने बजट की बात की थी, मुझे लग रहा है ये बजट ये खाली मन में नहीं बनना चाहिए। आपको हैरानी होगी कि एक से दो परसेंट लोग ही हैं डॉक्टर स्वाति जो बाकायदा कागज पेन लेकर अपने घर का बजट बनाते हैं कि मैंने जरूरतों पे इतना खर्च करना है, मैंने लग्जरी पे इतना करना है, अब गर्मियों की छुट्टियां आ रही हैं तो मैंने घूमने के लिए इतना करना है। और हम उम्मीद करते हैं, इसमें ऐसे लोग भी होते हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है, उनको फर्क नहीं पड़ता, पर ज्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने बजट के अंदर ही रहना चाहते हैं। आपके पास अगर खुला पैसा है और आपको कोई परवाह ही नहीं है, कुछ लोगों को तो परवाह ही नहीं होती, जहां मर्जी खर्च करते जाते हैं, जो सुपर रिच बन जाते हैं, अल्ट्रा, वो पैसा खर्च करने से पहले सोचते नहीं है। पर ज्यादातर लोग तो ऐसे होते हैं जिनको बजट के अंदर रहना होता है। तो मुझे लगता है कि आपको सही तरीका यह है कि बाकायदा कागज पेन लेकर या अपने लैपटॉप पर, टैबलेट पर, फोन पर बाकायदा एक प्रॉपर, जैसे कि union ministry, finance ministry union budget बनाती है, ऐसे ही आपको बजट बना, अगर आप ऐसा बजट बना के चलेंगे तो वो जिस गिल्ट की हमने बात की थी डॉक्टर स्वाति, वो गिल्ट कभी भी नहीं आएगी। और आप आप बिल्कुल सिस्टमैटिक तरीके से, और एक फायदा आपको और होगा इससे कि आपकी इसमें सेविंग्स का भी जिक्र आ जाएगा, क्योंकि जिन सेविंग्स की हम बार बार इस शो में हम बात करते रहेंगे, आपको पसंद हो या ना हो, क्योंकि सेविंग्स ही वो जरिया है डॉक्टर स्वाति जिसके जरिए अमीर बना जा सकता है। उन सेविंग्स का मैं आप चाहें या ना चाहें, मैं उस शब्द का आपको बार बार याद कराता रहूंगा, सेविंग्स का भी उसमें जिक्र आ जाएगा और जैसे ही वो जिक्र आएगा तो आपको सेविंग्स आनी शुरू हो जाएंगी। तो एक बाकायदा प्रॉपर बजट बनाइए, आपकी जरूरतें, आपके कंफर्ट्स, आपकी लग्जरीज, आपकी नेसेसिटीज, उसमें बाकायदा कॉलम होने चाहिए। कभी अगर मौका लगा डॉक्टर स्वाति शो में तो हम कोशिश करेंगे ग्राफिक्स के जरिए एक एक्सेल शीट बना के दिखाएंगे कि जो लोग अच्छे फाइनेंशियल प्लानर्स हैं, अच्छा खर्च करते हैं या जिसके अंदर वो गिल्ट नहीं होती, वो कैसे प्लानिंग करते हैं।
तो अब आपसे ये ज़रूर कहना चाहूंगी कि हमारे शो को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और भी आप अपने जो दोस्त हैं, जो आपके जानने वाले हैं, उनको इस शो के बारे में बताइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारियाँ पहुंच पाए। तो बिल्कुल मत भूलिएगा देखना Sehat Bhi Paisa Bhi. क्या कहेंगे शरद जी आप?
बिल्कुल, और समय समय पर हम आपके लिए लाइव भी आते रहेंगे जहां पर आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, अपनी समस्याएं बता सकते हैं। हमें खुशी होगी, कोई फीस नहीं होगी। एक मेंबरशिप प्रोग्राम भी हम शुरू करने लगे हैं जिसमें आपको सेहत और पैसे की अलग अलग बहुत सहूलियतें मिलने वाली हैं। सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए, उससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए नए नए टॉपिक्स यहां पर लाने का।